B by V ten background noise को कितनी हटा देता है। रोड पर ट्रैफिक काफ़ी चल रहा है। आप सभी का फिर से स्वागत है एक नए ब्लॉग में। मैंने मंगाया है आज बोया का है wirless mic है बी by v10। जो कंटेंट क्रिएटर्स होते हैं उनको सबसे बड़ी दिक्कत आती है साउंड क्वालिटी की। जब कहीं बाहर शूट करने जाते हैं उस टाइम पर क्या होता है कि background नॉइस आपकी ना मोबाइल में या फिर जो भी कैमरा आप यूज़ करते हो, अगर कोई माइक एक्सटर्नल आपने यूज़ नहीं कर रहे तो आपको क्या होता है बाहर की background नॉइस काफ़ी ज़्यादा आती है। वो आपको ना एडिटिंग के टाइम पे ना बहुत ज़्यादा परेशान करती है और ना ही अच्छी लगती है जब आप वीडियो को अपलोड करोगे, व्यूअर्स को वो अच्छी भी नहीं लगेगी। type c पोर्ट के साथ में आता है, इजीली कंपेटेबल है एंड्रॉयड और iphone के साथ में। iphone केवल 15 है, उसके सारे वेरिएंट्स के साथ में कंपेटेबल है। यह आपको प्रोवाइड कराता है 50 मीटर की वायरलेस ट्रांसमिशन। ओमनी डायरेक्शनल ये माइक होते हैं सारे, जो मतलब कि आप जो ऑडियो रिकॉर्डिंग वाले होते हैं वो ज़्यादातर ओमनी डायरेक्शनल होते हैं। इसके अंदर आपका नॉइस रिडक्शन भी अवेलेबल है और ऑटोमेटिक पेयरिंग है। आप type c वाला जो इसका रिसीवर है ना वो माइक मोबाइल के साथ में अटैच कीजिए। अटैच करने के बाद दो सेकंड में ये चालू हो जाता है। यहाँ जो ये दे रखा है पावर ऑन ऑफ का, आप इसको प्रेस करिए एक बार, ये आपका स्टार्ट हो जाएगा और पेयरिंग सेकंडों में होती है भाई। जितनी देर में आप शूटिंग के लिए तैयार होगे उससे पहले आपका वायरलेस जो माइक है ना, ये कनेक्शन होके सेटअप रेडी हो जाता है। इस वाले शूट की जितनी भी ऑडियो रिकॉर्डिंग है इसी माइक से हो रही है और मैं आपको सैंपल भी बताऊंगा विदाउट माइक कैसी क्वालिटी आती है और माइक के साथ में कैसी क्वालिटी आती है साउंड की। अब इस माइक को मैं हटा देता हूँ, फिर देखते हैं कि background नॉइस को कितनी कैप्चर करता है। मैंने रिसीवर हटा लिया, अब आप देखिए कि background नॉइस कितनी आ रही है। अब इसको दोबारा मैं इसी के अंदर लगा देता हूँ, फिर देखना कि साउंड क्वालिटी कैसी आती है, कितनी background नॉइस को हटा देता है। अब ये साउंड रिकॉर्डिंग इसी माइक से हो रही है और अब आप देखिए मैं चुप हो जाता हूँ तो background नॉइस को कितनी कम कर देता है। वैसे भी बहुत कम background नॉइस आ रही होगी, वैसे तो मैंने टेस्ट कर लिया है, बाकी ये सैंपल मैं आपके लिए प्रोवाइड करा रहा हूँ background नॉइस को कितनी हटा देता है। अब इसका नॉइस रिडक्शन वाला फीचर हम इस्तेमाल करके देखते हैं कि वो कैसा काम करता है। एन आर लिखा है ना, इसको एक बार प्रेस करेंगे तो यहाँ से ब्लू लाइट ग्रीन हो जाएगी। ग्रीन हो गई। अब ये नॉइस रिडक्शन चालू है। अब पता नहीं क्वालिटी कैसी आ रही है साउंड की, ये तो मुझे एडिटिंग के टाइम पे पता लगेगा। बाकी आप बताइए कि इस नॉइस रिडक्शन वाला फीचर अच्छा काम कर रहा है या नहीं कर रहा। काफ़ी ट्रैफिक है मेरे यहाँ पर, बाहर मैं शॉप में बैठा हूँ तो रोड पर तो ट्रैफिक चल ही रहा है। इतनी साउंड क्वालिटी कितनी बेहतर आ रही है तो आप बता पाओगे। और नॉइस रिडक्शन से बाहर आने के लिए आपको केवल एक बार ही प्रेस करना है एन आर। जैसे आप इसको प्रेस करोगे आप नॉइस रिडक्शन को ऑफ कर दोगे। इसके साथ में हमें मिली है type c की केबल, type c की केबल, एक माइक मिला है, एक रिसीवर मिला है। रिसीवर को हम लगा देंगे फ़ोन के साथ में अटैच करेंगे। माइक को हम लगा लेंगे अपने कॉलर में या जहां आपको चाहिए माइक, जिस हिसाब से आपको सूटेबल लगे वहां लगा लेंगे। आ, इसमें type c का पोर्ट दे रखा है। आप इसको यूज़ करते समय ना आप अपने फ़ोन को भी चार्ज कर सकते हो साइमल्टेनियसली। फिलहाल मैं रोड पे आ गया हूँ तो आप समझ सकते हो कि background नॉइज़ कितनी आ रही होगी। रोड पे ट्रैफिक काफ़ी चल रहा है तो साउंड तो बेकार आनी है आनी है।
अब मैंने ये वाला रिसीवर लगा लिया है, तो आप बताइए कि साउंड क्वालिटी कैसी आ रही है, ट्रैफिक की साउंड कितनी कम कर पाता है। अब ये सैंपल आप देख लीजिए। फ़िलहाल मैं बाहर ही हूँ, तो आउटडोर में ये कैसी क्वालिटी प्रोवाइड कराएगा। नॉइस रिडक्शन चालू करने के बाद ये और भी ज़्यादा बैकग्राउंड नॉइस को कट कर पाता है या नहीं कर पाता। अब मैंने इसका नॉइस रिडक्शन चालू कर लिया, तो आप बताइए कि इसकी क्वालिटी कैसी आ रही है। और मुझे जो लगता है ना कि नॉइस रिडक्शन इसका चालू करने के बाद ना भाई क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेटर निकल के आएगी, क्योंकि मैंने जो अंदर सैंपल लिया था उसमें तो थोड़ी इम्प्रूवमेंट थी। अब आप कंपैरिजन कर सकते हैं कि एक लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। बाकी मेरे हिसाब से ये बहुत बढ़िया माइक है, आप बिल्कुल कंसिडर कर सकते हैं ट्रैवलिंग के लिए, ब्लॉगिंग के लिए, या फिर आपका सेटअप बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, आप इसको बिल्कुल रिकमेंड कर सकते हो। अगर आपका डेस्क वाला भी काम है ना तो बिल्कुल आप इसको इस्तेमाल करिए। कैसी भी ब्लॉगिंग करनी है, कैसा भी कंटेंट आपने बनाना है ना, आप बिल्कुल इसको इस्तेमाल कर सकते हो। मेरी ओर से बिल्कुल रिकमेंडेशन है सभी के लिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना और लाइक कर लेना, इससे थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाता है। प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में।